हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग क्लास एट का मासिक मूल्यांकन यानी कि मंथली असाइनमेंट का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। देखिए माह यानी कि मंथ है सितंबर, सत्र है 2021-22 और पूर्णांक देखें तो यहाँ पर 60 है। और सब्जेक्ट देखिए हिंदी, इंग्लिश, मैथ, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए आपके जो मंथली असाइनमेंट हो रहा है इसी के बेसिस पर आप लोगों का मार्किंग फाइनल एग्जाम में किया जा सकता है, तो इसको ध्यान देना है। ओके, और अभी तक आप अपने फ्रेंड को इस वीडियो को नहीं शेयर किए तो सबसे पहले इसको अपने फ्रेंड के पास शेयर कर लीजिए, उसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखिए शेयर करना बिल्कुल ना भूलें अपने फ्रेंड्स के बीच, क्योंकि सभी को ये एग्जाम देना जरूरी है। सबसे पहले हम लोग हिंदी देखते हैं। देखिए नीचे गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्न एक और दो के उत्तर दीजिए। गद्यांश को पढ़ना है और उत्तर देना है। हम लोग चलिए डायरेक्ट उत्तर की ओर बढ़ते हैं। आप चाहे तो इसे यहाँ से यहाँ तक पढ़ लीजिएगा। देखिए प्रश्न है, गद्यांश के अनुसार अवसर मिलने पर छात्रावास से बाहर निकलकर लेखक क्या करता था? पहला ऑप्शन देखिए तितलियां पकड़ता था, दूसरा ऑप्शन है चार दीवारी पर चढ़कर नीचे कूद पड़ता, तीसरा ऑप्शन है मोटर कार की सवारी करता, चौथा ऑप्शन है कागज का फूल बनाता। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है गद्यांश में कि हॉस्टल से निकलकर मैदान में आ जाता और कभी ककड़ियाँ उछालता, कभी कागज की तितलियां पकड़ता और कहीं कोई साथी मिल गया तो पूछना ही क्या। कभी चार दीवारी पर चढ़कर नीचे कूद रहे हैं, कभी फाटक पर सवार उसे आगे पीछे हिलाते हुए मोटर कार का आनंद उठा रहे हैं। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कभी चार दीवारी पर चढ़कर नीचे कूद रहे हैं, इसलिए यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, चार दीवारी पर चढ़कर नीचे कूदता है। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए सेकेंड नंबर, भाई साहब का रौद्र रूप देखकर प्राण सूख जाते हैं। यहाँ पर उल्लिखित शब्द प्राण के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए पहला ऑप्शन है प्राण का अर्थ जीव जंतु है, दूसरा ऑप्शन है प्राण शब्द स्त्रीलिंग है, तीसरा ऑप्शन है प्राण शब्द पुल्लिंग है और इसका प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है, तीसरा ऑप्शन देखिए प्राण शब्द पुल्लिंग है और इसका प्रयोग दोनों वचन यानी कि बहुवचन और एक वचन दोनों वचन में होता है। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्राण शब्द पुल्लिंग है और इसका प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है। ये मैंने गूगल से निकाला है। ओके, हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित शब्दों का संधि विच्छेद कीजिए। तो यहाँ पर देखिए सज्जन, सज्जन का संधि विच्छेद हो जाएगा सत्य जोड़ जन, और यहाँ पर उल्लेख का संधि विच्छेद हो जाएगा उत जोड़ लेख, और यहाँ पर उच्चारण का संधि विच्छेद, यहाँ पर मिस्टेक टाइपिंग हो गया है, उच्चारण का संधि विच्छेद उत उत तमे हलंत, ओके उत जोड़ चारण, चमे का र अन, उत जोड़ चारण, उच्चारण का संधि विच्छेद है। मैं फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ, ये उद जोड़ श्वास ये मिस्टेक से लिखा हुआ है, उच्चारण का संधि विच्छेद हो जाएगा उत जोड़ चारण, उत जोड़ चारण। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट उच्छ्वास की ओर। उच्छ्वास का संधि विच्छेद हो जाएगा उद जोड़ श्वास, तो इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित पंक्तियों का अर्थ स्पष्ट कीजिए। पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले, पुस्तकों में है नहीं छापी गई इसकी कहानी, हाल इसका ज्ञात होता है ना औरों की जबानी। तो इसका हम लोगों को अर्थ स्पष्ट करना है, तो चलिए इसका हम लोग अर्थ स्पष्ट करते हैं। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, कवि का कहना है कि किसी भी रास्ते पर चलने के पहले यह अवश्य ज्ञात कर लेना चाहिए कि वह रास्ता लक्ष्य तक पहुंचाने वाला है अथवा नहीं। कवि कहता है कि पुस्तकों में लक्ष्य तक पहुंचने के लिए मार्ग नहीं बताया गया है। लोग भी इस बारे में कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि अपनी मंजिल प्राप्त करने के लिए स्वयं ही प्रयास करना पड़ता है। तो इस तरीके से ये आशय स्पष्ट हो गया, अर्थ हम लोग स्पष्ट कर लिए हैं, इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फाइव नंबर, विश्वासपात्र मित्र जीवन की औषधि औषध है कैसे? ओके, औषध है। तो चलिए इसको हम लोग लिखते हैं इसका आंसर, विश्वासपात्र मित्र जीवन की औषध है कैसे। देखिए इसका उत्तर, जिस प्रकार एक वैद्य रोग को आसानी से जान लेता है और रोग की प्रकृति और संक्रामकता के अनुसार इलाज करता है, इलाज में चाहे उसे कड़वी दवा देनी हो तब भी नहीं हिचकता, उसी प्रकार मित्र को भी कठोर निर्णय लेने में नहीं हिचकना चाहिए और अपनी आलोचना रूपी दवा से मित्र का भला करना चाहिए। मित्र में माँ जैसा धैर्य होना चाहिए ताकि वह धैर्यपूर्वक मित्र को सच्चे मार्ग की ओर उन्मुख कर सके। मित्र में कोमलता भी होनी चाहिए क्योंकि कोमलता स्वभाव वाला ही किसी के दुख से द्रवित हो सकता है और उसके दुख को अपना दुख समझते हुए दुख को दूर कर सकता है। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट की ओर। ये हमारा हिंदी का कंप्लीट हो गया है। देखिए इंग्लिश का, ओके, देखिए answer number one, what does the given statement talk about the soldiers in the chapter Siachen the place of wild rose. तो जो चैप्टर है Siachen the place of wild rose, यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा हुआ है। देखिए सेंटेंस है the soldiers call it general glacier, the general call it a prestige issue. तो इसका मतलब क्या है, इस पंक्ति से क्या पता चलता है इंडियन सोल्जर के बारे में। तो पहला ऑप्शन देखिए they are brave and courageous. Second देखिए they are talking about the ice cap. C number देखिए they are ready for supreme sacrifice for the love of their motherland. D number देखिए they value their service for humanity. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, they are ready for supreme sacrifice for the love of their motherland. अपनी मातृभूमि के लिए सब कुछ त्याग करने को रेडी हैं। फिर देखिए second number, what does the line, देखिए and miles to go before I sleep, यहाँ पर जो लाइन लिखा हुआ है and miles to go before sleep, इसका मतलब क्या है? ओके, पोयम का नाम देखिए stopping by wood on a snowy evening. तो यहाँ पर जो चैप्टर है आपका एक पोयम है, यहाँ पर देखिए stopping by wood on woods on a snowy evening, तो इस पोयम में ये लाइन का मतलब क्या है, and miles to go before I sleep, इसका मतलब क्या है? तो देखिए पहला ऑप्शन है lot of works are to be done by the poet before he dies, मरने से पहले बहुत सारा काम उन, उनको करके जाना है। बी ऑप्शन देखिए rest is needed to do his work, अपने काम को करने के लिए उन्हें रेस्ट की जरूरत है। या फिर तीसरा देखिए the poet has to cover a long distance, poet को बहुत ही लंबा दूरी तय करना है। डी नंबर का ऑप्शन देखिए the path is lengthy and the time is short, समय बहुत कम है लेकिन जाना बहुत दूर है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, बहुत सारा काम करना है मरने से पहले लेखक को। Okay, lot of works are to be done by the poet before he dies. फिर देखिए नेक्स्ट सी नंबर यानी कि थ्री नंबर, थ्री नंबर का क्वेश्चन है answer the following question in not more than thirty to twenty to thirty word. Okay, बीस से तीस शब्द में आंसर देना है। देखिए A number, according to poem Bharat our land, Bharat our land poem के अनुसार name two things that make India unique and special, दो चीज़ का नाम लिखना है जो इंडिया को यूनिक और स्पेशल बनाता है। तो इसका आंसर देखिए गंगा एंड उपनिषद। यहाँ पर क्वेश्चन है देखिए बीस से तीस वर्ड में लिखना है, तो इसको हम लोग थोड़ा सा लंबा लिखते हैं, गंगा और उपनिषद के बारे में थोड़ा सा लिख लेते हैं। देखिए गंगा, द गंगाज और Ganga is a trans boundary river of Asia which flows through India and Bangladesh. The 2525 kilometer river rises in the western Himalayas in the Indian state of Uttarakhand and flows south, flows south and east through the Gangetic Plain of North, North India into Bangladesh, where it empties into the Bay of Bengal. तो यहाँ पर गंगा के बारे में लिख चुके हैं, इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग उपनिषद की ओर। तो देखिए उपनिषद के बारे में भी दो लाइन लिखना है। उपनिषद, देखिए the Upanishads are late Vedic Sanskrit text of Hindus philosophy which form the foundation of Hinduism. तो इस तरीके से इसे आप लिख लीजिए, बीस तीस वर्ड्स तो हो ही जाएगा इसमें। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए B number, Why did the king ask such foolish questions to the Abbot of Canterbury? तो यहाँ पर किंग ने ऐसा बेवकूफ़ भरा क्वेश्चन अबॉट ऑफ कैंटरबरी से क्यों पूछा था? तो चलिए इसका हम लोग आंसर देखते हैं। इसका आंसर देखिए, the king asked such foolish questions because he was a bad king and he was harsh and cruel to his people. He did not care about his subjects. तो देखिए राजा ने इस तरीके का बेवकूफ़ क्वेश्चन पूछा था, बेवकूफ़ भरा क्वेश्चन पूछा था क्योंकि राजा बहुत बुरा था और वह अपने जो जनता थे, अपने पीपल थे, अपने लोगों थे, उस पर बहुत क्रूर स्वभाव करता था और बहुत सख्त था और अपना जो सब्जेक्ट है, अपना जो जनता है उसके बारे में थोड़ा भी ध्यान नहीं रखता था, थोड़ा भी उनका केयर नहीं करता था। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 4 number, write an application for leave. तो एक छुट्टी के लिए एक एप्लीकेशन लिखना है और आप स्कूल में हैं तो ऑफकोर्स प्रिंसिपल छुट्टी मांगना है तो यहाँ पर प्रिंसिपल के पास एप्लीकेशन लिखना है छुट्टी के लिए। चलिए इसका हम लोग आंसर देखते हैं। देखिए एप्लीकेशन सबसे पहले आपको टू लिखना पड़ेगा, टी ओ टू, फिर नीचे the principal garden high school, यहाँ पर आपको अपना स्कूल का नाम लिखना है। मैं रिपीट कर रहा हूँ, गार्डन हाई स्कूल के जगह पर आपको अपना स्कूल का नाम लिखना है और यहाँ पर कोलकाता वेस्ट बंगाल लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको अपना जिला का नाम लिखना है। फिर देखिए next subject, request one day leave for urgent piece of work, इसको आप सेम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे देखिए रिस्पेक्टेड सर और मैडम, इसे भी आप सेम लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। फिर देखिए नेक्स्ट नीचे लिखना है with due respect I beg to state that I am student of class tenth B. अगर आपका सेक्शन नहीं बटा हुआ है तो ये बी को आपको लिखने का जरूरत नहीं है और अगर लिखिएगा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। In your school I have required one day leave because of a piece of work in the city. I need to accompany with my grandma for shopping regarding to upcoming wedding in my family. तो यहाँ पर बोला गया है कि फैमिली में शादी हो रहा है तो ग्रैंडमा यानी कि दादी के साथ खरीदारी करने के लिए जाना है, इसलिए एक दिन का छुट्टी चाहिए। अब नीचे देखिए, इसको यहाँ से यहाँ तक आपको सेम लिखना है, कुछ भी बदलने का जरूरत नहीं है। ओके, आप चाहे तो बस इसको बदल सकते हैं, बाकी सब सेम लिखना है। फिर नीचे देखिए इसको भी सेम लिखना है, kindly allow me leave for one day, और यहाँ पर डेट पर आपको चेंज करना है, डेट लिखा हुआ है यहाँ पर आपको डेट लिखना है जिस दिन आप परीक्षा लिखोगे। जैसे कि आज हमारा, अ, 7 सितंबर है तो 7 सितंबर 2021 यहाँ पर आप डेट में लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे देखिए, नीचे भी यहाँ पर I shall be obliged to you, इसको भी सेम लिखना है और नीचे यो, योर्स ओबीडियंटली, इसको भी सेम लिखना है। संतोष के जगह पर आपको अपना नाम लिखना है और क्लास रोल नंबर अपना देना है। I hope समझ में आया होगा, इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट नंबर की ओर। देखिए इंग्लिश का तो कंप्लीट हो चुका है, बढ़ते हैं नेक्स्ट गणित की ओर, मैथ। देखिए पहला क्वेश्चन है, कौन सा विकल्प एक वर्ग संख्या है? तो यहाँ पर वर्ग संख्या बताना है। पहला ऑप्शन देखिए चौदह सौ, दूसरा ऑप्शन है सोलह हज़ार, तीसरा ऑप्शन है दो सौ, चौथा ऑप्शन है सोलह सौ। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सोलह सौ सही है, इसे नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेकेंड नंबर की ओर। एक जोड़ पाँच जोड़ सात जोड़ नौ जोड़ ग्यारह का मान ज्ञात करने के लिए किस विकल्प का प्रयोग करेंगे? तो देखिए इसको हम लोग जोड़ लेते हैं टोटल, तो कितना हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर पहला ऑप्शन देखिए पाँच का स्क्वायर पच्चीस होता है, तैंतीस के बराबर नहीं है। फिर बी ऑप्शन देखिए छः का स्क्वायर छत्तीस होता है, तैंतीस के बराबर नहीं है। फिर देखिए सी पाँच का स्क्वायर पच्चीस और तीन जोड़ देना है, पच्चीस में तीन जोड़ेंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा, तैंतीस के बराबर नहीं है। अब देखिए डी नंबर छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाता है, ओके, यहाँ पर छत्तीस और माइनस तीन है, यहाँ पर तीन लिखेंगे तो बराबर कितना आ जा रहा है, देखिए तैंतीस आ जा रहा है। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए, उनतीस का वर्ग ज्ञात कीजिए, उनतीस का वर्ग ज्ञात करना है। तो जैसे मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ आपको उसी तरीके से लिखना है। देखिए यहाँ पर उनतीस इसका वर्ग बना देना है, उनतीस का घात दो, उसके नीचे बराबर देने के बाद आपको लिखना है उनतीस गुना उनतीस, और उनतीस को उनतीस से गुना करेंगे तो हमारे पास टोटल आ जाएगा आठ सौ इकतालीस, आठ सौ इकतालीस। तो बस आठ सौ इकतालीस यही हमारा आंसर है। इसे आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले आपको लिखना है यहाँ पर देखिए उनतीस का स्क्वायर, उसके बाद उनतीस गुना उनतीस और नीचे लिखना है आठ सौ इकतालीस, आठ सौ इकतालीस इसका आंसर हो जाएगा। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन देखिए, अंडर रूट सेवेंटी नाइन हंड्रेड है, यानी कि यहाँ पर रूट के अंदर लिखा हुआ है उनासी सौ, इसका मान ज्ञात करना है। तो चलिए मान ज्ञात करते हैं। रूट बनाना है आपको अपने नोटबुक पर, उनासी लिखना है, डबल जीरो लगाना है, उसके नीचे इसका रूट डायरेक्ट निकाल देते हैं हम लोग, तो अट्ठासी दशमलव आठ आठ एक हो जाता है। तो बस आपको इसी को लिखना है, यही हमारा आंसर हो गया अट्ठासी दशमलव आठ आठ एक। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट फाइव नंबर, फाइव नंबर का क्वेश्चन है, दिए गए त्रिभुज ए बी सी में भुजा बी सी की लंबाई ज्ञात कीजिए। बी सी इसका लंबाई हम लोगों को ज्ञात करना है। यहाँ पर देखिए एक समकोण त्रिभुज है तो हम लोग पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे। और यहाँ पर देखिए मान दिया हुआ है ए सी का मान बारह सेंटीमीटर और ए बी का मान छत्तीस सेंटीमीटर। यहाँ पर आपको देखिए इस तरीके से लिखना है। सबसे पहले यहाँ से हमारा हल शुरू होता है, ओके, हल यहाँ से आपको लिखना है। देखिए त्रिभुज ए बी सी में यहाँ पर देखिए पाइथागोरस प्रमेय से, यहाँ पर मैं नहीं, यहाँ पर से लिख देना है आपको, पाइथागोरस प्रमेय से, फिर कोमा लगाकर देखिए पाइथागोरस प्रमेय अप्लाई करेंगे, बी सी स्क्वायर बराबर A C square plus A B square. अब यहाँ पर देखिए स्क्वायर को हम लोग बराबर का दूसरे साइड लाएंगे तो रूट बन जाता है, इसको ध्यान देना है। तो यहाँ पर स्क्वायर हट जाएगा और यहाँ पर रूट आ जाएगा दूसरे साइड। अब यहाँ पर देखिए ए सी का मान, ए सी का मान देखिए बारह सेंटीमीटर दिया हुआ है, ए बी का मान छत्तीस दिया हुआ है। तो बस ए सी के जगह पर बारह लिखेंगे, बारह का स्क्वायर हो जाएगा, ए बी के जगह पर छत्तीस लिखेंगे, छत्तीस का स्क्वायर हो जाएगा। फिर बी सी को सेम उतारेंगे। अब देखिए बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होता है और छत्तीस का स्क्वायर एक हज़ार दो सौ छियानबे होता है। उसके बाद हम लोग अब देखिए रूट लगाकर यहाँ पर एक सौ चौवालीस और एक हज़ार दो सौ छियानबे को जोड़ेंगे तो यहाँ पर एक हज़ार चार सौ चालीस हो जाएगा और एक सौ एक हज़ार चार सौ चालीस, ओके, एक हज़ार चार सौ चालीस का रूट हम लोग तोड़ेंगे तो बारह रूट दस बचेगा। इससे आप आंसर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप अगर पॉइंट में लिखना चाहें तो बी सी बराबर इसको हम लोग सोल्व करेंगे बारह रूट दस को तो सैंतीस दशमलव नौ चार हमारा आंसर आएगा। मैं चाहूँगा कि आप पॉइंट में लिखिए इसको आंसर, ओके, लेकिन आप इसको लिखते हैं तो भी सही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। देखिए साइंस, ओके, मैथ का कंप्लीट हो चुका है। साइंस का देखिए विज्ञान, पहला नंबर का क्वेश्चन है, बल जिसकी दिशा सदैव गति के गति की दिशा के विपरीत होती है क्या कहलाता है? तो बताना है कि वैसा बल जो सदैव गति के विपरीत के दिशा होता है दिशा होता है उस बल को क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन देखिए संपर्क बल, दूसरा ऑप्शन है पेशीय बल, तीसरा है घर्षण बल, चौथा चुंबकीय बल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, घर्षण बल। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट सेकेंड नंबर, मान लीजिए एक दुकान में शॉर्ट सर्किट से आग लग गई है, आप आग पर नियंत्रण करने के लिए कौन सा उपाय करेंगे? तो देखिए पहला ऑप्शन है जल का छिड़काव करेंगे, दूसरा ऑप्शन है स्विच को ऑफ करेंगे, तीसरा ऑप्शन है अग्निशामक दल को खबर करेंगे, चौथा ऑप्शन है सही सभी विकल्प सही है। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ओके। जल छिड़काव आप कर नहीं सकते हैं क्योंकि शॉर्ट सर्किट से आग लगा है, शॉर्ट सर्किट पानी विद्युत का सुचालक है, करंट मार सकता है आपको, और अगर आप स्विच ऑफ करने जाइएगा तो भी हो सकता है कि आपको झटका दे, आपको करंट लग सकता है, इसलिए स्विच ऑफ नहीं करना है, जल का भी छिड़काव नहीं करना है, सीधे अग्निशामक को कॉल करके बुलाना है। इसे नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए, प्रदीप्त एवं अप्रदीप्त वस्तुओं में अंतर को उदाहरण सहित बताएं। तो बताना है कि प्रदीप्त और अप्रदीप्त वस्तु में क्या अंतर है। देखिए प्रदीप्त वस्तु वैसी वस्तुएं होती है जो जो लाइट निकालता है अपने आप से, ओके, और अप्रदीप्त वस्तु लाइट अपने आप से नहीं निकालता है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए इसका उत्तर, वे वस्तुएं जो प्रकाश उत्सर्जित करती है, मैंने कहा था लाइट, देखिए प्रकाश उत्सर्जित करती है प्रदीप्त वस्तुएं कहलाती है, जैसे सूर्य, तारे, प्रकाशित विद्युत बल्ब, आग जलती हुई मोमबत्ती इत्यादि। ये सब क्या है, प्रदीप्त वस्तुएं हैं, ओके, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट, अप्रदीप्त वस्तुएं, वे वस्तुएं जो प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती है अप्रदीप्त वस्तुएं कहलाती है, जैसे चंद्रमा, ग्रह, लकड़ी, पुस्तक, मानव, दर्पण, दीवार इत्यादि। ये सभी अप्रदीप्त वस्तुएं हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन देखिए, बिजली मिस्त्री विद्युत उपकरणों जैसे स्विच बोर्ड, बिजली के तार आदि के मरम्मत का कार्य करते समय हाथों में रबड़ के दस्ताने पहनकर क्यों काम करते हैं? तो बताना है कि बिजली मिस्त्री रबड़ का दस्ताना क्यों पहनता है। इसका उत्तर देखिए, रबड़ के दस्ताने विद्युत रोधक होते हैं। ये विद्युत मिस्त्री को विद्युत झटके से बचाते हैं। यही कारण है कि विद्युत स्विच की मरम्मत के समय विद्युत मिस्त्री रबड़ के दस्तानों का प्रयोग करते हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फाइव नंबर, किशोरावस्था में होने वाले शारीरिक विकास में पोषक तत्व की क्या आवश्यकता है, क्या आवश्यकता एवं भूमिका है, वर्णन करें। आवश्यकता क्या आवश्यकता है उसका भी वर्णन करना है और भूमिका का भी वर्णन करना है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। देखिए उत्तर, यहाँ से हमारा उत्तर शुरू होता है। किशोरावस्था पोषण की दृष्टि से एक संवेदनशील समय होता है, जब तेज शारीरिक विकास के कारण पौष्टिक आहार की मांग में वृद्धि होती है। किशोरावस्था के दौरान लिए गए आहार संबंधी आचरण पोषण संबंधी समस्याओं में योगदान कर सकते हैं, जिसका स्वास्थ्य एवं शारीरिक क्षमता पर आजीवन असर रहता है। Iron, folic acid, vitamin A और आयोडीन सहित विटामिन और खनिज की कमियों को रोकने के लिए भोजन का सुदृढ़ीकरण एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। साइंस में हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब बढ़ते हैं सोशल साइंस की ओर, सामाजिक विज्ञान। तो यहाँ पर देखिए परिच्छेद दिया हुआ है एक सोशल साइंस में भी, इसको आप पढ़ लीजिएगा। अभी हम लोग क्वेश्चन आंसर करते हैं। देखिए झारखंड में मृदा अपरदन के मुख्य कारक कौन-कौन से हैं? तो देखिए पहला ऑप्शन है तेज वर्षा का होना, दूसरा ऑप्शन है तेज हवा का चलना, तीसरा ऑप्शन है पेड़ों की अधिक कटाई, चौथा ऑप्शन है उपरोक्त। यहाँ पर सब लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पर उपरोक्त सभी होगा। ओके, उपरोक्त सभी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। आप यहाँ देख सकते हैं भारी वर्षा होती है तब पानी के साथ बहुत सारी मिट्टियाँ बहकर चली जाती है। जब खेत जुताई के बाद सूख जाता है उस समय तेज हवाएं चलती है तो मिट्टी को उड़ा कर ले जाती है। ये सब है, बहुत सारा कारण है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं सेकंड नंबर की ओर। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए, अस्थायी बंदोबस्ती और महालवाड़ी व्यवस्था में आप क्या अंतर पाते हैं? पहला ऑप्शन देखिए, अस्थायी बंदोबस्ती के तहत जमींदार वर्ग का उत्थान हुआ। सेकंड और महालवाड़ी व्यवस्था का आधार ग्राम समुदाय को माना गया। बी नंबर देखिए, अस्थायी बंदोबस्ती में राजस्व एकत्रित करने का अधिकार जमींदार को दिया गया था, जबकि महालवाड़ी व्यवस्था में राजस्व जमा करने की जवाबदेही गांव के मुखिया को सौंप दिया गया था। फिर सी देखिए, अस्थायी बंदोबस्ती का क्षेत्र बंगाल, बिहार और उड़ीसा था, जबकि महालवाड़ी का क्षेत्र उत्तर प्रदेश, मध्य प्रांत और पंजाब था। और ऑप्शन नंबर डी देखिए, उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट, थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन देखिए, आपके शहर या आपके राज्य में, ओके, आपके राज्य में एक सामाजिक वर्ग के कुछ राजनीतिक मुद्दे हैं। अगर आप उस सामाजिक वर्ग का नेतृत्व करने वाले सदस्य में से हैं तो आप अपने मुद्दे को प्राप्त करने के लिए कौन सा तरीका अपनाएंगे? पहला ऑप्शन देखिए संविधान सम्मत तरीकों को, दूसरा ऑप्शन देखिए अपने सामाजिक वर्ग द्वारा बनाए गए तरीकों को, तीसरा ऑप्शन देखिए विदेशी सरकारों द्वारा बनाए गए तरीकों को, या फिर चौथा ऑप्शन देखिए अपने धार्मिक समुदाय के बनाए गए तरीकों को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, ओके, संविधान सम्मत तरीकों से। संविधान सम्मत तरीकों से ही आप अपने जो भी मुद्दे हैं उसको उठा सकते हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन देखिए, ऊर्जा के किन्हीं चार गैर परंपरागत स्रोत का उदाहरण सहित उल्लेख करें। तो गैर परंपरागत स्रोत का उल्लेख करना है। गैर परंपरागत वैसे स्रोत को बोलते हैं जो कभी खत्म नहीं होगा ऊर्जा का स्रोत, जैसे सौर ऊर्जा हो गया, पवन ऊर्जा हो गया, ये सब गैर परंपरागत स्रोत है। तो यहाँ पर चार गैर परंपरागत स्रोत का उल्लेख करना है। तो देखिए उत्तर, ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत पहला देखते हैं, बस चार करना है तो बस चार करेंगे हम लोग। सौर ऊर्जा, ख यानी कि दूसरा है पवन ऊर्जा, ग देखिए भूतापीय ऊर्जा, ग है बायोमास ऊर्जा। अब चलिए हम लोग एक एक करके इसका व्याख्या करते हैं। देखिए सौर ऊर्जा, सौर ऊर्जा का सर्वाधिक व्यापक एवं अपरिमित स्रोत है जो वातावरण में फोटोन यानी कि छोटी छोटी प्रकाश तरंग पेटिकाएं के रूप में विकिरण से ऊर्जा का संचार होता है। इसे नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं पवन ऊर्जा की। पवन ऊर्जा देखिए वायु की गति के कारण अर्जित गतिज ऊर्जा होती है। यह एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। कई शताब्दियों से पवन का ऊर्जा स्रोत के रूप में प्रयोग होता रहा है, जैसे अनाज फटकने में, पवन चालित नौकाओं आदि में। इसे आप नोट कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट भूतापीय ऊर्जा। भूतापीय ऊर्जा प्रणाली के अंतर्गत भूगर्भीय तापमान एवं जल की अभिक्रिया से गर्म वाष्प उत्पन्न कर ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है। इस प्रकार की प्रक्रिया के लिए अनेक प्रविधियां अपनाई जाती है। इसे आप नोट कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट बायोमास ऊर्जा। यह जैव ऊर्जा का एक रूप है। जैविक पदार्थ का उपयोग ऊर्जा उत्पादन के लिए किया जाता है। पादप एंजाइम, जीवाणु आदि ऊर्जा के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। जैव पदार्थों से ऊर्जा प्राप्त करने की अनेक विधियां हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिए फाइव नंबर, प्रस्तावना में निर्धारित मूल्यों में से किन्हीं दो को स्पष्ट करें। भारत की जो प्रस्तावना है उसमें निर्धारित बहुत सारा मूल्य है, उसमें से किसी दो मूल्य को स्पष्ट करना है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर लिखते हैं। तो देखिए इसका उत्तर, ओके, जो प्रस्तावना है उसमें पंथ निरपेक्ष शब्द यूज किया गया है, तो इसका मतलब क्या होता है, देखिए नीचे लिखना है आपको, भारत का संविधान किसी धर्म या पंथ विशेष को प्रोत्साहन नहीं देता और ना ही किसी धर्म के साथ कठोरता का व्यवहार करता है। धर्म और उपासना की पूर्ण स्वतंत्रता प्रदान करके धार्मिक अल्पसंख्यकों को भी समान संरक्षण प्रदान किया गया है। इसे आप नोट कर लीजिए। देखिए संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द का भी प्रस्तावना में उपयोग किया गया है, तो इसका क्या मतलब है। देखिए संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द का प्रयोग हमारे संविधान की प्रस्तावना में किया गया है। इसका तात्पर्य है कि भारत के आंतरिक तथा वैदेशिक मामलों में भारत सरकार सार्वभौम तथा स्वतंत्र है। विधि के दृष्टि से भारत के ऊपर न तो किसी आंतरिक शक्ति का दबाव है और न किसी बाहरी शक्ति का। इसे आप नोट कर लीजिए। हमारा आंसर ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन देखिए छः नंबर, उन्नीसवीं सदी में आदिवासियों की सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति में क्या परिवर्तन हुए बतलाइए। तो ये तीन नंबर का है। ओके, तो बताना है कि उन्नीसवीं सदी में क्या क्या परिवर्तन हुआ, समाज में क्या परिवर्तन हुआ और आर्थिक दृष्टि से क्या परिवर्तन हुआ है। तो देखिए उत्तर, पहले हम लोग आर्थिक स्थिति देख लेते हैं। ओके, आर्थिक लिखिएगा, उसके बाद नीचे उनमें से कुछ समुदाय झूम खेती करते थे। बहुत सारे इलाकों में आदिवासी जंगली जानवरों का शिकार करके एवं वन उत्पादों को इकट्ठा करके जीवन व्यापन करते थे। कुछ आदिवासी जानवर भी पालते थे। आदिवासी सड़क निर्माण का कार्य करते थे एवं कुछ आदिवासी खेती भी करते थे। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट, सामाजिक परिस्थिति में क्या परिवर्तन हुआ। आदिवासी समाज मिलजुल कर एक जगह रहने लगे थे एवं हल का इस्तेमाल करने लगे थे। अंग्रेजों के आने के बाद आदिवासी समाज में मुखिया का पद खत्म हो गया। व्यापारियों के उत्पाद को खरीदने एवं आदिवासी समाज को काम मिलने लगा। आदिवासी समाज अंग्रेजों के अत्याचार का विरोध करने लगे एवं भगवान बिरसा मुंडा के द्वारा मुंडा विद्रोह किया गया। इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। सोशल साइंस का हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब बढ़ते हैं हम लोग संस्कृत सब्जेक्ट की ओर। तो देखिए संस्कृत, यहाँ पर संस्कृत में भी एक अनुच्छेद दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। अधोलिखितम अनुच्छेदम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि लिखत। यहाँ पर अनुच्छेद है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। हम लोग क्वेश्चन करते हैं पहले। देखिए पहला नंबर का क्वेश्चन है, गंगा कीदृश अस्ति, गंगा कैसी है, कैसी नदी है। तो देखिए पहला ऑप्शन है पापनाशिनी, दूसरा ऑप्शन है करोति, तीसरा ऑप्शन है मेघा, चौथा ऑप्शन है गुहा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला पापनाशिनी। यहाँ पर देखिए पापनाशिनी लिखा हुआ है। फिर देखिए सेकेंड नंबर, रम्या पर्वता अत्र विशेषण पदम किम अस्ति। तो यहाँ पर देखिए रम्या पर्वता, इसमें विशेषण शब्द को बताना है। तो देखिए पहला ऑप्शन है पर्वता, दूसरा है रम्या, तीसरा है अपि, चौथा है अस्माकम। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा option number B Ramya. Okay, Ramya हमारा विशेषण पद है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पूर्ण वाक्यन उत्तरत की ओर। देखिए थ्री नंबर का क्वेश्चन, अस्माकम चित्तम का प्रश्नम करोति, यानी कि हमारा मन को, हमारा मन को कौन खुश करता है। तो पूर्ण वाक्य में उत्तर देना है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ अनुच्छेद से ही उत्तर लिखना है। आप यहाँ से लिखिएगा अस्य देशस्य विविध संस्कृत अस्माकम चित्तम प्रश्नम करोति, यहाँ से यहाँ तक पूर्ण वाक्य में उत्तर लिखना है। ओके, इसी को लिखिएगा अस्य देशस्य विविध संस्कृत अस्माकम चित्त प्रश्नम करोति। इसे आप नोट कर लीजिए, थ्री नंबर का आंसर है। अब बढ़ते हैं फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन देखिए, अस्य अनुच्छेदस्य कृते उपयुक्तम शीर्षकम संस्कृत भाषायां लिखत। तो यहाँ पर जो अनुच्छेद है उसका एक उपयुक्त संस्कृत भाषा में इसका शीर्षक लिखना है। तो यहाँ पर आप पढ़िएगा तो पता चलेगा कि यहाँ पर हमारे देश के बारे में बताया गया है। ओके, इसका उपयुक्त शीर्षक का बात करें तो इसको आप लिखिएगा अस्माकम भारत देशः, ये हमारा उपयुक्त शीर्षक है। इसे आप आंसर में लिखिए फोर नंबर में। इस तरीके से हमारा पूरा क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो, कंप्लीट होता है मंथली असाइनमेंट का। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। और अभी तक आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किए हैं तो ये बुरी बात है। आपको मिलजुल कर एग्जाम देना है, इसको कंप्लीट करना है। अभी जल्दी ही अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप मेरे चैनल को HDS tutorial को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए, ताकि इस तरीके का वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए।
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें।
इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class six seven eight nine subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।